हेलो दोस्तों, राज हलवाई रेसिपीज़ में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, राज हलवाई रेसिपी में आज हम लेके आए हैं कोकोनट barfi. Coconut barfi कैसे लगा बनाते हैं सफ़ेद रंग की, बिल्कुल हम कलर नहीं लगाना, सफ़ेद रंग की बनाना। तो उसके लिए हमने गैस भट्टी पे कढ़ाई रख दिया है। गैस भट्टी का फ्लेम जो है हमने ऑन कर दिया है और उसके बाद में हमने जो है खुद जिसको दूध उबालना शुरू कर देते हैं। चार किलो दूध हमने डाल दिया है कढ़ाई में। इसको दूध हम उबालेंगे अच्छी तरह। बिल्कुल हमारा जो दूध है उबल चुका है। अब इसको हम धीरे धीरे हिलाते रहेंगे और ये हमारा दूध जो है गाढ़ा होता रहेगा। इसको गाढ़ा करेंगे, पहले हम गाढ़ा करते रहेंगे। उसके बाद में हमने इसमें शुगर भी ऐड किया, हमने एक किलो शुगर भी ऐड कर दिया है। अब इसको हम हिलाते रहेंगे और भट्टी का फ्लेम चलता रहेगा। ये हमारी दूध है जो धिक हो जाएगी, गाढ़ा हो जाएगी थोड़ी सी, थोड़ी देर में। इसमें हमने एक चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है। अब इसको हम हिलाते रहेंगे और ये गाढ़ा होता रहेगा। जो हमारी भट्टी है चल रही है। अब ये बिल्कुल हम गाढ़ा कर लेंगे। पहले Rabri की अवस्था में जैसे Rabri होती है उस तरह हम गाढ़ा कर लेंगे। मतलब ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना, बिल्कुल ये इस तरह हमने करना है। ये हमारी जो है Rabri गाढ़ी हो चुकी है, गाढ़ी होने वाली है। इसमें जब हम बुरादा का पैकेट हम इसी में डालेंगे तो ये अभी थोड़ा सा और कर लेंगे, मतलब अभी थोड़ा सा पतला लग रहा है। इसको जो एक दो मिनट और हिला लेंगे अच्छी तरह तो ये हमारी जो है Rabri गाढ़ी हो जाएगी। मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं चाहिए हमें कि जमने वाली हो जाए, जमने वाली नहीं। अब ये हमारा जो है Rabri गाढ़ा हो चुका है। ये ये देखो हमारा जो है Rabri गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम बुरादा का पैकेट ऐड करेंगे। ये बुरादा का पैकेट है हमारा, जो कोकोनट बुरादा है, ये एक किलो का पैकेट है, हम इसमें ऐड कर देंगे। इस तरह ये बुरादे का पैकेट जो है इस कंपनी का है, आप लोग देख लो कि इस कंपनी का हमने ले आया है बुरादा, बहुत बढ़िया परफेक्ट बुरादा है। तो इसमें हमने एक किलो एक किलो जो है बुरादा ऐड कर दिया है इसमें। अब इसको हिलाते रहेंगे। जब हम Rabri में इसको डाल देते हैं तो हमारा बुरादे का पैकेट जब डाल देते हैं तो ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाता है और बिल्कुल थोड़ी देर में हिलाते हैं। अब ये हमारा जो है हला हला के तो बिल्कुल कंप्लीट कर देंगे। इसको हम पूरा मैश कर देंगे हाथ ये अपने खुरचने कढ़ाई से, तो ये बिल्कुल मैश कर देंगे हम, ये इकट्ठा कर देंगे सारा हम। ये हम इस तरह हम अच्छी तरह मिला देंगे। थोड़ा सेका भी लगा देते हैं, कम सेके पे हम इसको थोड़ा भून देते हैं। ये देसी घी है, अब इसको मिला कर बिल्कुल भट्टी का फ्लेम कम करके इसको थोड़ा सा हम भून भी देते हैं जो घी में अच्छी तरह ये भून भी जाए।
तो हम ये जो है अच्छी तरह जो है ये कोकोनट हमारी जो भून जाती है तो थोड़ा बहुत ज़्यादा स्वाद लग जाता है। इसमें इलायची का पाउडर भी पड़ा हुआ है, सब कुछ पड़ा हुआ तो ये ट्रे है हमारी, इसमें जो हमने जमाना है उसमें हम तेल लगा देते हैं। ये ट्रे, इस ट्रे में हम बर्फ़ी जमा लेंगे, अपनी कोकोनट की बर्फ़ी हम जमा लेंगे। तो इसको हम तेल लगा देते हैं। इस तरह हमने तेल लगा दिया। उसके बाद में जो हमारी कोकोनट बर्फ़ी है ये जमने तुरंत जो है आप रबड़ी में डालते हैं तो जमने की अवस्था में हो जाती है। थोड़ी देर हमने ठंडा करके और इसको फिर ट्रे में हमने डाल दिया है। ठंडा हमारा हो गया है, दस मिनट हम छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। उसके बाद में हम ये ट्रे में जमा देते हैं। ठंडा होने के बाद हम ये ट्रे में हम जमा रहे हैं। इसको लेवन कर देते हैं हम हाथ से, हाथ में जो है घी, जो देसी घी है वो हाथ में लगा लेते हैं और उसके बाद में हाथ में लेबन कर देते हैं हाथ से ही। ये बर्फ़ी के साइज़ के थप देते हैं। जो बर्फ़ी हमारी होती है उसी साइज़ का, जो कभी एक इंची कभी डेढ़ इंची की हमने बर्फ़ी मोटी थपनी होती है वो इसी तरह हम बिल्कुल कर देते हैं। तो एक इंची के हमारी ये बर्फ़ी है, इस तरह हमने थप दिया है। अब इसमें हम बर्क लगा देंगे। वर्क जो होता है हमारे यहाँ बर्क चलता है, दुकानों पे बिक जाता है हमारी बर्फ़ी, तो इसलिए हम बर्क वर्क लगा देते हैं। अच्छा तो बढ़िया को मतलब देखने में चमकदार लगता है। ये चांदी का बर्क है हमारा, बिल्कुल बढ़िया क्वालिटी का बर्क भी लाते हैं। अभी हमने बर्क लगा दिया है। ये दू, दूसरा जो पहले लगाया था बर्क, उसका जो रंग था वो सही नहीं था, इसलिए डबल हमने लगा दिया। और ये हमारा जो बर्क है वो लग चुका है। अभी इस तरह हमारी जो है बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई है। तो ये हमने कागज़ से जो बर्क वाला कागज़ है उससे हमने थोड़ा सा दबा के और बर्क चिपका दिया है। और उसके बाद में ये जो हमारा डब्बे में हम पिस्ता बादाम काट के रखे रहते हैं, उसके बाद में इसके गार्निश के लिए ऊपर डाल देते हैं। जो ऊपर पिस्ता बादाम अच्छी तरह डाल देंगे। ये हमारा जो है पिस्ता बादाम भी हमने सारा डाल दिया और इसको हाथ के इसको दबा के कागज़ की सहायता से हम दबा के बिल्कुल चिपका देते हैं इसमें। ये हमारा चिपक गया, हमारे जो पिस्ता बादाम है चिपक गया, बिल्कुल बन के तैयार होगा। अब हम ये दूसरे पे देखो, हमारी जो बर्फ़ी है वो काटने लायक हुई है। मैंने दबा के देख लिया, बिल्कुल एवन जमी है, बिल्कुल एक नंबर बर्फ़ी हमारी जमी है। तो हम इसको काटते हैं चाकू से, या इस तरह हम चाकू से कट कर लेंगे। पहले एक तरफ से हम सारा चाकू मार देते हैं, उसके बाद हम ये दूसरी तरफ से मारते हैं। हमने चौरस पीस काटना है, तो दूसरी तरफ से हमने चाकू मार दिया। उसके बाद में अभी इसको काट के निकालेंगे। ये हम आपको पीस दिखाते हैं कितना बढ़िया पीस हमारा बना है, जो बिल्कुल जमा हुआ है पीस हमारा, बिल्कुल अच्छा पीस, जो चौरस पीस है, बिल्कुल बढ़िया टाइप का, बढ़िया बर्फ़ी लग रही है हमारी, बहुत बढ़िया जम गया है इसको। तो बिल्कुल हमारी जो बर्फ़ी चॉकलेट का कोकोनट वाली है, कोकोनट वाली है, वो बिल्कुल जम चुकी है।
और बिल्कुल हमारे पीसेज हैं जो बहुत बढ़िया जम बने हुए हैं, बहुत बढ़िया पीसेज बन गए हैं। इसको हम इस तरह हम जोड़ देते हैं, थोड़ा गार्निश कर देते हैं। जो हमारा चेरी है, टूटी फ्रूटी, इससे हम थोड़ा सा रख के हम गार्निश कर देते हैं। तो ऊपर से पिस्ता बादाम का गार्निश है ही है, जैसे थोड़ा सा हम और गार्निश कर देते हैं। तो ये हमारी जो है, इस तरह हमारी जो है बर्फ़ी बिल्कुल बनकर कंप्लीट हो गई है। अब इसको हम गार्निश करके हम बिल्कुल बढ़िया बना दिए हैं। अब इसको हम ले जाके पूरी ट्रे लगा के उसके बाद में हम इसको, ये देखो हमारी बर्फ़ी बहुत बढ़िया बन चुकी है। अब इसको हम आपको दिखाते हैं। इस तरह हमारी जो बर्फ़ी है वो बहुत बढ़िया बन चुकी है। इस तरह हम, ये हमारे तैयार हो गई है बर्फ़ी। अब हम, अब इस तरह आप भी अपने घर में बना सकते हो। इसका कोई तार तूर नहीं होता है बर्फ़ी का, बिल्कुल जब गाढ़ी Rabri में डालो तो बिल्कुल सूख जाता है। उसके बाद हमें उठा के थप दो, मतलब लेबर कर दो, तो बिल्कुल ये बर्फ़ी तैयार हो जाती है। अब हमारी ये जो है Barfi, Coconut Burfi बिल्कुल तैयार हो गई है। आप भी अपने घर में बनाइए Raj Halwai Recipe में आप सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.